तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे PMC क्या होती है, उसका क्या रोल होता है और उसे क्यों हायर किया जाता है और उसका हायर करने का प्रोसेस क्या होता है। सारी चीज़ें इस वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो को एकदम अंत तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
सो दोस्तों चलिए बात करते हैं PMC. PMC बोले तो 3rd Party एक तरह से होती है। ये ProjectManagementConsultant इसे बोलते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है। दोस्तों यहाँ पे देखिए जो भी क्लाइंट होता है, क्लाइंट के पास ढेर सारे अगर प्रोजेक्ट हैं, एग्जांपल मैं लेता हूँ, कोई गवर्नमेंट का एक क्लाइंट है, मान लीजिए कोई पीडब्ल्यूडी है उत्तर प्रदेश का, तो उसमें क्या है, उसके पास ढेर सारे प्रोजेक्ट हैं, तो वो क्या करेगा, ये पूरा प्रोजेक्ट को एक साथ संभाल नहीं सकता, तो उसकी हेल्प के लिए बेसिकली PMC होती है। PMC मतलब क्या होता है, ProjectManagementConsultant, यानी उसका क्या क्या होता है, कंसल्टेंसी प्रोवाइड करना, ठीक है। तो एग्जांपल के लिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए क्लाइंट है कोई गवर्नमेंट का, तो उसे अपना हॉस्पिटल बनवाना है, ठीक है। तो हॉस्पिटल के लिए बेसिकली उस तरह के कई हॉस्पिटल उसको अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में बनवाने हैं, तो उसके पास इतना टाइम नहीं है कि वो सारे हॉस्पिटल में जाके एक एक चीज़ें चेक कर पाए। तो क्लाइंट क्या होता है, अपना जो भी आ, मतलब काम होता है, Tender के स्टार्ट होने से लेकर के Tender के एंड होने तक का अपने काम को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो इसमें PMC बेसिकली तीन तरह की होती है, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, PMC नंबर वन जो तरीके की होती है, उसमें क्या होता है, क्लाइंट को स्टार्टिंग से लेके एंड तक का सारा काम जो है PMC को ही दे देता है। मतलब PMC ही ड्राइंग बनवाएगी, उसका क्वालिटी प्लान बनाएगी, साइट इन्वेस्टिगेशन करेगी, सॉइल रिपोर्ट बनाएगी, इसके अलावा contractor के सारे काम को चेक करेगी, ये सारा काम जो भी होता है, मतलब contractor जो भी करेगा उसके बिल वगैरह को सारी चीज़ें चेक करेगी, ठीक है। ये सारा काम स्टार्टिंग टू एंड, मतलब Tender रिलीज होने से और हैंडओवर तक का पूरा काम PMC संभालती है, ठीक है। तो ये एक तरह का PMC होती है। इसके अलावा दोस्तों दूसरे, दूसरा केस क्या होता है PMC का, PMC अब जैसे मान लीजिए कोई एक प्रोजेक्ट है तो उसमें खाली Tender निकालने के लिए बेसिकली PMC हायर की जाएगी। मतलब Tender निकालने का मतलब हुआ कि Tender निकालने से पहले का सारा काम, जैसे मतलब गवर्नमेंट को मान लीजिए कोई Tender निकालना है किसी प्रोजेक्ट का, तो उसमें उससे निकालने से जस्ट पहले तक का सारा काम जो भी है वो एक PMC करती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ कि डीपीआर वगैरह जो भी साइट का डिटेल प्रोग्रेस रिपोर्ट बनानी है, जो भी साइट हमारी स्टार्ट करनी है मतलब क्लाइंट को, और उसमें ड्राइंग बनाना, उसमें क्वालिटी प्लान बनाना, बीओक्यू बनाना, साइट इन्वेस्टिगेशन कराना। इसमें क्या होता है, PMC जैसे contractor, contractor के पास सारे आदमी होते हैं ना, मतलब क्वालिटी वाला भी होगा और क्वांटिटी सर्वेयर भी होगा, साइट इंजीनियर भी होगा, ये सारी चीज़ें। उसी तरह इस PMC के पास भी एक टीम होती है। तो बेसिकली उस टीम को सौंप देते हैं और उसका जो भी प्रोजेक्ट है का कॉस्ट वगैरह है इवेल्युएशन करवाते हैं, उसको Tender रिलीज होने से पहले ये सारा काम करवाते हैं। अब क्लाइंट जो है एक PMC को देता है, मतलब ठीक है, इन सारी चीज़ें। इसमें क्या होता है कि Tender रिलीज होने से पहले का सारा काम मतलब एक PMC तैयार होकर के इनको दे देती है कि भैया ये लीजिए आपका प्रोजेक्ट, आपका जो भी कॉस्ट वगैरह है ये लीजिए, इसमें सारी चीज़ें मैंने लिख करके दे दी हैं। अब इसके बाद से क्या होता है, गवर्नमेंट अपने गवर्नमेंट वाली वेबसाइट पे इसे रिलीज़ करती है और आफ्टर दैट जब प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाता है उसके बाद से PMC जो मतलब गवर्नमेंट जो है वो खुद या तो खुद मतलब हैंडल कर सकती है उस प्रोजेक्ट को, मतलब अपने खुद का एक जेई या एई वहाँ पे साइट पर छोड़ देगी चेकिंग के लिए, या फिर वो किसी और PMC को हायर कर लेगी या सेम PMC को भी हायर कर सकती है। यानी Tender अलोकेट होने के बाद या तो गवर्नमेंट यानी जो क्लाइंट है हमारा वो खुद भी मतलब प्रोजेक्ट को देख सकता है, या फिर वो किसी और PMC को या जिस PMC ने इस काम को किया मतलब Tender जिसने बनाया या उसी PMC को ये दे सकता है कि भैया तुम ही रहो साइड पे, क्वालिटी चेक करो यहाँ का, आर ए बिल चेक करो और सारी चीज़ें जो भी होती हैं उसका मतलब रिपोर्ट बना के तैयार रखो, मैं कभी भी आकर के इसको चेक करूँगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली PMC को एक तरह ये दूसरी तरीके PMC हो गई। तीसरी तरीके की PMC में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे तीसरी तरीके की जो PMC होती है उसमें क्या होता है, Tender निकलने से पहले का सारा काम क्लाइंट खुद करता है। मतलब जो भी साइट इन्वेस्टिगेशन हुआ, जो भी बीओक्यू प्रिपेयर कर, करना हुआ, ये सारी चीज़ें Tender निकलने से पहले वाला सारा काम मतलब ये खुद करेगा जो भी अपना क्लाइंट है, ठीक है। और Tender जब रिलीज हो गया तो उसके बाद से फिर उसके पास टाइम नहीं है जो भी, या फिर उसके पास काबिल लोग नहीं है, जो भी क्लाइंट है उसके पास काबिल इंजीनियर नहीं है या जो भी उनके पास टीम नहीं है, तो बेसिकली वो किसी PMC को उठा के दे देगा, लो भाई तुम साइड पे रहो और, और तुम चेक करो जो भी है मतलब प्रोजेक्ट, ठीक है। उसमें सारी चीज़ें मतलब जैसे कि वो क्वालिटी चेक करेगा, आर ए बिल चेक करेगा, मतलब Tender निकलने के बाद का सारा काम PMC करेगी, Tender से पहले का सारा काम ये करेगा मतलब जो भी क्लाइंट है, ठीक है। तो इस तरह थर्ड तरह की PMC होती है जिसको Tender निकलने के बाद हायर किया जाता है। एक Tender निकलने से पहले हायर करना, एक Tender निकलने के बाद हायर करना और एक एक पूरे Tender में स्टार्टिंग टू एंड तक पूरा काम करना PMC द्वारा। ये तीन तरह की PMC मैंने आपको बता दी इस वीडियो में, ठीक है। अब आगे जानते हैं कि PMC की रिक्वायरमेंट क्यों है, मतलब रीज़न क्यों हायर करना पड़ता है PMC को। तो basically non availability of skilled engineers, यानी अगर हमारे गवर्नमेंट या जो भी जो भी क्लाइंट है उसके पास अगर इंजीनियर्स नहीं है, ठीक है, स्किल्ड लोग नहीं है, ठीक, तो इस वजह से उसे हायर करना पड़ता है PMC को, ठीक है। इसके अलावा लॉट्स ऑफ प्रोजेक्ट्स होते हैं जो भी क्लाइंट के हैं, तो उसको एक साथ में हैंडल करना उसके लिए मुश्किल होता है, इस वजह से वो अलग अलग प्रोजेक्ट के लिए अलग अलग PMC को बैठा देती है, ठीक है। और इस, इस और इसलिए भी करती है कि जो भी एक्यूरेसी और क्वालिटी है साइट की वो मेंटेन रहे, इस वजह से PMC को हायर किया जाता है। इसके अलावा जो भी निगरानी रखनी है सारे प्रोजेक्ट की, तो इस वजह से बेसिकली उसको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े क्लाइंट को, तो इस वजह से वो PMC रखता है, ठीक है। और जो contractor है वो प्रेशर में और ऑन टाइम पे काम कर रहा है, इस वजह से PMC रखा जाता है साइट पे, ठीक है।
और दोस्तों आपको एक, एक चीज़ और बता दूं, जब भी कोई प्रोजेक्ट रिलीज़ होता है तो उस रिलीज़ के साथ ही उसका जो भी मतलब PMC का भी एक तरह का Tender निकलता है, गवर्नमेंट ऑनलाइन निकालती है उसका कि मतलब ये हमारा प्रोजेक्ट है, उसकी कॉस्ट ये है, आप अगर इंटरेस्टेड हो तो PMC के काम के लिए आप इसमें बिड कर सकते हो।
तो इसमें जो भी इच्छुक PMC कंपनी होती है वो बेसिकली इसमें बिड करती है। और दोस्तों आप सबको बता दूं, PMC का जो भी पेमेंट होता है वो ओवरऑल प्रोजेक्ट कॉस्ट का एक से दो परसेंट होता है। यानी जो भी ओवरऑल कॉस्ट है प्रोजेक्ट की, ठीक है, मान लीजिए सौ करोड़ है तो उसका एक करोड़ से दो करोड़ के बीच में पेमेंट होगा, जो भी जैसा भी तय किया गया होगा क्लाइंट के साथ में, PMC और क्लाइंट के बीच में जो भी तय होगा, ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग उनका पेमेंट होता है। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों आपने जाना PMC क्या होती है, PMC को क्यों हायर करना ज़रूरी होता है और PMC को कैसे हायर किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, यानी जो भी क्लाइंट है हमारा उसके द्वारा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। पार्ट फाइव में हम जानेंगे जनरल टाइप ऑफ Tender. अगली वीडियो का लिंक जो है पार्ट फाइव का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बिल्कुल। आ, मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय।